हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। Amazfit की बिजनेस और स्पोर्ट्स फ्लैगशिप स्मार्ट वॉच है मेरे पास। ये है Amazfit की GTR 4। राउंड डायल है, AMOLED display है, एक्चुअल स्मार्ट वॉच है। दो तीन हजार वाली जो वॉचेज होती है जो अपने आप को स्मार्ट वॉच बोलती है लेकिन रहती है फिटनेस ट्रैकर, वैसी नहीं है। तो इसको चेकआउट करने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। इसके अंदर आपको Bluetooth Calling मिल जाएगी और बहुत सारे एडवेंचर वाले, स्पोर्ट्स वाले, हेल्थ वाले Features है, कंपास भी है, बैरोमीटर भी है, सारी चीजें जो है हम देखने वाले। और मैं इसको अपने आईफोन 14 प्रो मैक्स के साथ जो है पेयर करके यूज करने वाला हूँ और देखने वाला हूँ कि इसके ऊपर Bluetooth Calling चलती है कि नहीं, क्योंकि जब आप एक प्रीमियम स्मार्ट वॉच लेते हो तो हो सकता है कि आपके पास एक प्रीमियम फोन भी हो और हो सकता है कि आईफोन भी हो। तो सारे पैरामीटर्स पे इसको करेंगे हम चेकआउट। तो ये गाइस Amazfit GTR 4 का बॉक्स सामने से कुछ इस तरीके से दिखता है। Premium smart watch, premium box. यहाँ पे इस साइड पे देखेंगे तो एलेक्सा बिल्ट इन है, तो इस वॉच के जरिए से आप लाइट्स वगैरह सारी चीजें कंट्रोल कर सकते हैं जो भी एलेक्सा कंट्रोल कर सकती है। और यहाँ पे बैक साइड पे इसके एप्लीकेशन के बारे में लिखा है जो कि एंड्रॉइड और आईओएस दोनों के लिए अवेलेबल है। और इस साइड पे आप देखेंगे तो इसके Display के बारे में लिखा है क्योंकि उसका एक हाईलाइटिंग फीचर है, HD AMOLED display 1.43 inches का भी राउंड वाला, dual band and 5 satellite positioning system है, 24/7 हेल्थ मॉनिटरिंग है और एक्स्ट्रा लॉन्ग battery life है। बॉक्स के अंदर आपको वॉच और इसका ये चार्जिंग डॉक मिलता है। ये बहुत ही अच्छा लगा मुझे। ये जो है काफी इजी है वॉच के ऊपर फिट करना, इस तरीके से चिपक जाता है मैग्नेट्स की मदद से और कभी खिंच भी जाए तो ये वॉच जो है गिरेगी नहीं, ये चार्जिंग डॉक जो है सिर्फ यहाँ से डिटैच हो जाएगा। ये है Amazfit GTR 4 का फर्स्ट लुक आप लोगों के लिए। बहुत ही प्रीमियम, अल्ट्रा प्रीमियम बोलूंगा इसका जो है डिजाइन और बिल्ड है। यहाँ पे बहुत अच्छे क्वालिटी का एक हैवी मेटल का इस्तेमाल इन्होंने यहाँ पे किया है जो कि ब्रश फिनिश के साथ आता है और देखने में काफी खूबसूरत और एलिगेंट लगता है। यहाँ पे दो इन्होंने बटन दिए हैं, ये डिजिटल क्राउन का भी काम करता है और ये बटन भी है। साथ ही यहाँ पे एक बटन है, दोनों के फंक्शनलिटीज मैं आपको बताऊंगा क्या क्या है। और यहाँ पे देखेंगे तो आप इसका स्ट्रैप से काफी ज्यादा खुश हो जाएंगे क्योंकि बहुत ही हाई क्वालिटी का स्ट्रैप है, बहुत अच्छे मटेरियल का इस्तेमाल ये लोग करते हैं। यहाँ पे इसका बॉटम देखते हो तो बहुत ही हाई क्वालिटी मटेरियल इस्तेमाल किया है। यहाँ पे काफी सारे सेंसर्स है क्योंकि इसके अंदर काफी ज्यादा Features है। और यहाँ पे साथ तो भी लिखा है कि वॉच जो है 5 ATM तक वाटर रेजिस्टेंट है, तो इसको लेके आप बिंदास जो है स्विम कर सकते हैं पानी में, ये बिल्कुल भी खराब नहीं होगी। मेटल बॉडी और ये प्रीमियम सिलिकॉन स्ट्रैप की वजह से आपके हाथ पे ये वॉच जो है देखने में भी काफी ब्यूटीफुल लगती है। जब भी आप अपना हाथ इस तरीके से रखेंगे वॉच का Display ऑफ होता है और इसको ऊपर करेंगे तो Display जो है रेस टू वेक वाले फीचर की वजह से ऑन हो जाता है। वॉच को जब आप फर्स्ट टाइम बूट करेंगे तो यहाँ पे आपको एक लैंग्वेज सिलेक्शन का मेन्यू सिस्टम देखने मिलेगा। एक टच स्क्रीन Display है तो यहाँ पे आप इसको टच कर सकते हैं। अभी आपको बोलेगा ये एप्लीकेशन आपके फोन पे डाउनलोड करने के लिए। अभी ज़ेप ऐप मैंने डाउनलोड कर लिया अपने आईफोन 14 प्रो मैक्स के अंदर, आईफोन पे भी चलेगा और ये जो है एंड्रॉइड फोन पे भी चलेगा। यहाँ पे क्यूआर कोड है आपकी वॉच पे जो आपके आईफोन से आप स्कैन कर लेंगे। आईफोन हो एंड्रॉइड फोन हो दोनों पे यही चीज कर सकते हैं आप। गाइस वॉच को हमने Setup कर दिया अपने आईफोन के साथ। अब इसका Display जो है वो देख लीजिए, प्रॉपर आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा। इसके अंदर एक एचडी Display मिलता है जो कि एक AMOLED display है, 1.43 इंचेस का, रेस टू वेक, ये सारे Features तो है ही, लेकिन ये जो Display है इसकी ब्राइटनेस काफी मुझे कमाल की लगी। यहाँ पे देख सकते हैं इसको मैंने फुल पे रखा है, चाहे तो मैं इसको ऑटो ब्राइटनेस पे भी सेट कर सकता हूँ। आपके सामने इसकी ब्राइटनेस जो है कम हुई ऑटो ब्राइटनेस पे सेट करने के लिए, तो एम्बिएंट लाइटिंग के हिसाब से जो है ब्राइटनेस एडजस्ट करेगा और बैटरी भी जो है सेव करेगा। लेकिन अभी मैं इसको फुल पे रखता हूँ ताकि आपको अच्छे से इस Display का आइडिया हो जाए। व्यूइंग एंगल्स भी देखेंगे बहुत ही ब्यूटीफुल, आपके रिस्ट पे किसी भी एंगल पे हो आराम से आप रीड कर सकते हैं। क्रिस्टल क्लियर लगा मुझे इसका Display और ये राउंड डायल होने की वजह से जो है काफी खूबसूरत लगता है। अब यहाँ पे दो बटन इन्होंने दिए हैं, जो बॉटम वाला बटन है इसको आप प्रेस करते सीधा आप जो है Sports मोड में चले जाते हैं और ये डिजिटल क्राउन जो है इसकी मदद से आप इसमें स्क्रॉल भी कर सकते हैं। वर्कआउट मोड जो होते हैं वो चेक कर सकते हैं। और ये डिजिटल क्राउन के साथ साथ जो है मेन्यू बटन का भी काम करता है। तो इस तरीके से हम मेन्यू में चले जाएंगे। मेन्यू का जो सिस्टम है वो समझाने के पहले जो इसका मेन वॉच फेस है वहां पे मैं कुछ चीजें आपको बताता हूँ। सबसे पहले इस तरीके से प्रेस एंड होल्ड आप करेंगे तो यहाँ पे आपको मल्टीपल वॉच फेसेस मिलते हैं और इसके एप्लीकेशन को मिला के इस वॉच के अंदर टोटल जो है डेढ़ सौ से भी ज्यादा वॉच फेसेस है। एप्लीकेशन बताऊंगा तो वो भी बताऊंगा आपको। यहाँ पे मेन जो स्क्रीन है उस पर स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पे मिल जाता है आपको एक कंट्रोल सेंटर, यहाँ पे battery life, sleep mode, do not disturb mode, साथ ही यहाँ पे थिएटर मोड, ताकि थिएटर में जाए तो फट से इस मोड को ऑन कर दे, कोई भी डिस्टर्ब नहीं होगा। कैलेंडर, उसके बाद जो है इसका साउंड भी आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं जो इसकी वॉल्यूम है, क्योंकि Bluetooth Calling SmartWatch है। उसके बाद यहाँ पे इसकी ब्राइटनेस एडजस्टमेंट सेटिंग्स के अंदर आप जा सकते हैं, साथ ही flash light, Bluetooth, wifi, lock, phone finder, सब कुछ यहाँ से आप जो है सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे ये वाटर इजेक्ट वाला भी मोड है। यहाँ पे जो लॉक वाला फीचर इन्होंने दिया है ये इसलिए है कि अगर आप स्विम कर रहे हो तो उस टाइम पे जो टच होता है पानी स्क्रीन पे तो कुछ भी इधर उधर नहीं भागना चाहिए, कोई भी एप्लीकेशन या मेन्यू इसके अंदर ओपन नहीं होना चाहिए, उस वजह से दिया रहता है। अब यहाँ पे इसका मेन्यू सिस्टम जो है वो क्विकली चेकआउट कर लेते हैं। और यहाँ पे आप जब ये बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पे इसके मेन्यू में आ जाएंगे। इस तरीके से आप डिजिटल क्राउन से भी स्क्रॉल कर सकते हैं और साथ ही जो है आप अपने फिंगर से भी कर सकते हैं क्योंकि टच स्क्रीन है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये होती है एक प्रीमियम स्मार्ट वॉच की पहचान, जहाँ पे इस तरीके का स्मूथ आपको एप्लीकेशन का पूरा इंटरफेस और स्मार्ट वॉच का पूरा इंटरफेस ओएस जो है वो देखने मिलता है। एकदम स्मूथ होना चाहिए, सिल्की, तो आपको मजा आएगा। अब यहाँ पे सबसे पहली चीज है पीएआई। अब ये क्या होता है, पूरे दिन में आप जितनी भी एक्टिविटीज करते हो उसके मुताबिक जो है एक स्कोर तैयार करता है जिसके हिसाब से आप अपनी एक्टिविटीज को बढ़ा या घटा सकते हो। या Amazfit की वॉचेस में आता है, उनके एप्लीकेशन में आता है, तो ये आपको मोटिवेट करता रहेगा कि ताकि आप ज्यादा से ज्यादा दिन में एक्टिव रहे। इसके बाद यहाँ पे कुछ हेल्थ Features है, जैसे यहाँ पे आपको मिलता है heart rate scanner, twenty four seven health monitoring का ही फीचर है, तो इससे आप अपनी दिन भर की हार्ट रेट जो है वो मेजर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको ब्लड ऑक्सीजन सेंसर मिलता है, तो इससे आप अपने एसपीओ का भी दिन भर जो है ध्यान रख सकते हैं। Then you get one tap measuring. अब ये क्या करता है, आपको अलग अलग पैरामीटर्स अलग अलग टेस्ट नहीं करना है, एक साथ पूरे करना है तो ये भी कर सकता है, तो ये काफी कन्वीनियंट लगा मुझे। इसके बाद आपको यहाँ पे मिल जाते हैं सारे आपके वर्कआउट मोड्स, जो ये बटन प्रेस करके भी आप एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पे काफी ज्यादा इन्होंने वर्कआउट मोड्स देके रखा है, हर टाइप की एक्टिविटी जो है आप इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। और इससे आप सेटिस्फाइड नहीं है तो मोर वर्कआउट्स पे क्लिक करके यहाँ पे एडिशनल और वर्कआउट्स भी आपको देखने मिल जाते हैं। तो ऑलमोस्ट हर चीज जो है आपकी कवर हो जाती है यहाँ पे। इसके बाद आपका स्ट्रेस कैलकुलेशन, आपके दिन भर की एक्टिविटी, सब कुछ ये वॉच जो है रिकॉर्ड करेगी प्रॉपर्ली। उसके बाद जो आपका स्लीप गोल आप सेट करते हो उसको भी प्रॉपर्ली ट्रैक करेगी, आप सही से सो रहे हो या नहीं। फोन वाले फीचर पे आगे आ जाते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पे और क्या क्या है। तो मेंबरशिप कार्ड भी है, अपने मेंबरशिप कार्ड जो है यहाँ पे आप ऐड करके रख सकते हो। उसके बाद आपको आपका लोकल वेदर, म्यूजिक कंट्रोल, जो आपके फोन का म्यूजिक है वो कंट्रोल कर सकते हो। इससे अलार्म क्लॉक मिल जाता है, कैलेंडर मिल जाता है। Then you get sun and moon feature, तो ये इस पे क्लिक करके आप देख सकते हैं कि अभी एग्जैक्टली जो सन है वो किस पोजीशन पे है, मून किस पोजीशन पे है। इसके अंदर आपको एक कंपास भी मिल जाता है जिसमें आप प्रेशर भी देख सकते हो और ऑल्टीट्यूड भी देख सकते हैं, क्योंकि इस वॉच में आपको जो है बैरोमीटर भी देखने मिलता है। तो ऑब्वियसली ये सारे Features आपको इसमें मिल जाते हैं। फिर उसके बाद अगेन हेल्थ ट्रैकिंग कुछ Features है, जैसे साइकिल ट्रैकिंग है फॉर गर्ल्स। उसके बाद ब्रीदिंग का ऑप्शन है जिससे आप अपनी ब्रेथ जो है वो सिंक्रोनाइज कर सकते हैं। स्टॉप वॉच मिल जाता है, काउंटडाउन टाइमर मिल जाता है, फाइंड माई फोन मिल जाता है, वर्ल्ड क्लॉक है, टू डू लिस्ट है, वॉइस मेमोज है, ओडोमो टाइमर है जो आपको फोकस करने में मदद करेगा। और सबसे आखिर में आपके फोन के कैमरा के लिए यहाँ पे रिमोट कंट्रोल है, इससे क्लिक करके आप अपने फोन के कैमरा को कंट्रोल कर सकते हैं। फिर गाइस आपको मिलता है यहाँ पे फोन का फीचर। अब ये जो है एक Bluetooth Calling SmartWatch है और आईफोन हो या एंड्रॉइड फोन हो, दोनों पे जो है ये Bluetooth Calling इसके जरिए से काम करती है। यहाँ पे मैंने कॉन्टैक्ट ऐड करके रखा है, इसको मैं कॉल करूंगा अभी आपके सामने। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे मेरा आईफोन रखा हुआ है और यहाँ पे जो है कॉल कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे मैं आपको सुना देता हूँ, इसका जो वॉल्यूम है ये फुल है और कितनी लाउडनेस है वो देख लीजिए आप।
आपण डायल केलेला नंबर सध्या व्यस्त आहे. कृपया नंतर प्रयत्न करा. आपके द्वारा डायल किया गया नंबर।
तो इस वॉच का जो लाउडनेस है वो बहुत ही अच्छा है और इससे आप बात भी कर सकते हैं। इमरजेंसी में आपने फ़ोन उठाया किसी का, रिस्ट पे वॉच है तो आप बोल सकते हैं मैं I call you later या कुछ बात करनी है इमरजेंसी में तो भी आप कर सकते हो। Amazfit GTR 4 के अंदर आपको बिल्ट इन GPS भी मिल जाता है। जो भी आप रूट लेते हो रोज रनिंग के लिए, ट्रैकिंग के लिए, जो कुछ, वो भी आप इससे ट्रैक कर सकते हो। अब इसका एप्लीकेशन देख लेते हैं। तो ये आईफोन के ऊपर एप्लीकेशन में दिखा रहा हूँ, एंड्रॉइड पे भी आपको सिमिलर एप्लीकेशन मिल जाएगा। ज़ेप एप्लीकेशन है, आपके जितने भी स्टेप्स एक्टिविटी है वो सब मेन जो पेज है फ्रंट पेज उस पर सारी चीजें रिकॉर्ड हो जाएगी, आपका पी आई स्कोर हर चीज, और यहाँ पे आपके सारे वर्कआउट्स आपको मिल जाएंगे और यहाँ पे नीचे आपके हेल्थ पैरामीटर्स। फिर यहाँ पे आपको हेल्थ वाला पेज मिलता है जहाँ पे एडिशनली आप अपने टारगेट्स वगैरह सेट कर सकते हैं कि कितना आपको साइकिल करना है, कितना आपको स्टेप्स लेने, वो सारी चीजें। और लास्ट में आपको यहाँ पे प्रोफाइल मिल जाती है जहाँ पे आप अपने गोल्स वगैरह और अपने फ्रेंड्स को ऐड कर सकते हैं, आपके रिकॉर्ड्स आपको मिल जाएंगे, आपके अकाउंट्स इसके साथ जो आपको पेयर करने वो। और यहाँ पे आपकी वॉच का सारा सेटिंग्स आपको मिल जाती है जिसमें आपको हेल्थ मॉनिटरिंग 24/7 चाहिए या नहीं, वॉच की बैटरी कितनी है, वॉच का फर्मवेयर अपडेट आएगा। और यहाँ पे आपको मिलते हैं वो सारे वॉच फेसेस जो मैंने बताया 150 प्लस आपको अलग अलग वॉच फेसेस मिलते हैं। और क्योंकि ये AMOLED Display है आप इस पे एक से एक वॉच फेस लगा सकते हो। और अगर आप आईफोन यूजर हो तो ये वॉच जो है आपका ये सारा हेल्थ का डेटा आपके आईफोन के हेल्थ एप्लीकेशन के अंदर भी रिकॉर्ड करेगी, जैसे कि एप्पल वॉच करती है। तो गाइस ये थे सारे Features Amazfit की GTR 4 के। ये स्मार्ट वॉच जो है प्रीमियम स्मार्ट वॉच जिन लोगों को पसंद है, जिनमें एक्चुअल एक ओएस चलना चाहिए, जैसे इसमें चलता है ज़ेप ओएस, उन लोगों के लिए जो है एक परफेक्ट स्मार्ट वॉच है। Bluetooth Calling भी आपको मिल जाएगी, इसके जरिए से आप कॉल भी कर सकते हैं, रिसीव भी कर सकते हो और काफी सारे health parameters, fitness tracking sensors, और साथ ही अगर आप जाते हो ट्रैकिंग पे या कोई भी एडवेंचरस एक्टिविटी पे तो वो सारी चीजें आपको यहाँ पे इस वॉच के अंदर मिल जाएगी। Amazfit GTR 4 का जो लॉन्च प्राइस है Flipkart पे वो है 15,299 रुपीज और लॉन्च ऑफर खत्म होने के बाद ये रिटेल करेगी 16,999 पे। Flipkart का एक क्विज भी है जहां पे अगर आप आंसर करेंगे इस वॉच से रिलेटेड क्वेश्चन तो आप जीत सकते हैं इस स्मार्ट वॉच को कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट। और ये सिर्फ एक के लिए नहीं बल्कि 20 लकी विनर्स के लिए गिव अवे है। और इसका लिमिटेड पीरियड लॉन्च ऑफर भी है जहां पे Amazfit जो है इस वॉच के परचेज के साथ आपको देगा एक्स्ट्रा स्ट्रैप्स फ्री, लेकिन ये लिमिटेड लोगों के लिए है तो जल्दी से अगर आप परचेज करेंगे तो शायद आपको मिल जाए। ये वॉच आपको सुपर स्पीड ब्लैक और रेस ट्रैक ग्रे ये दो कलर्स में मिलती है, दोनों में से जो भी पसंद है you can check it out from the link in the description. तो कैसी लगी आपको Amazfit की GTR 4, let me know in the comment section below. उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.